CLASS10th chemistry chapter1, chapter 1 का एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। इस क्वेश्चन में बोल रहा है which of the statement about the reaction below are incorrect, यानी कि इसमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो होगा उसका खोज करना है, यानी कि उसको इसमें से निकालना है जो इनकरेक्ट है। तो इस इक्वेशन में देखेंगे इसमें क्या दिया हुआ है, two P B O plus C, इसका प्रोडक्ट बना है two P B plus C O two. इसमें पी बी ओ को बोलते हैं lead oxide, carbon plus carbon, product बना लेड प्लस कार्बन डाइऑक्साइड। अब हम लोग जानते हैं कि oxidation और reduction क्या होता है, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ऑप्शन कौन सा इसमें सही है। जो oxidation उसको बोलते हैं जिसमें या तो ऑक्सीजन का गेन होता है, ऑक्सीजन का गेन होता है और या फिर हाइड्रोजन का लॉस होता है। और रिडक इसमें और reduction उसको बोलते हैं जिसमें या तो ऑक्सीजन का लॉस होता है या फिर हाइड्रोजन का गेन होता है, उसको बोलते हैं reduction. अब हम लोग इसमें देखते हैं कि इसमें ये जो लेड ऑक्साइड यहाँ पर दिया हुआ है उसमें से ऑक्सीजन हट रहा है और हट कर कार्बन के साथ जुड़ रहा है, यानी कि लेड ऑक्साइड से ऑक्सीजन हट रहा है, ऑक्सीजन इसके साथ हट गया यानी इससे रिमूव हो गया है, तो इस प्रो-, इसमें लेड ऑक्साइड का reduction हो रहा है और इसमें कार्बन के साथ आकर ऑक्सीजन जुड़ रहा है, यानी कि कार्बन का oxidation हो रहा है। अब हम लोग ऑप्शन में देखेंगे तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि उसमें देखे थे कि कार्बन, कार्बन के साथ ऑक्सीजन जुड़ रहा था, यानी कि कार्बन इज गेटिंग ऑक्सीडाइज्ड, ये हम लोग का सही होगा। और इसमें लेड ऑक्साइड उसके साथ ऑक्सीजन हट रहा है, यानी कि lead, lead is getting lead oxide, यानी इसमें जो लेड ऑक्साइड है उससे ऑक्सीजन हट कर लेड बन रहा है, यानी कि lead oxide is getting reduced. हम लोग का इसमें, और ये हम लोग का ये, ये यहाँ पर जो ऑप्शन फर्स्ट दिया हुआ है कि लेड इज गेटिंग रिड्यूस्ड, तो इसमें लेड नहीं है, लेड ऑक्साइड है, इसलिए हम लोग ये नहीं बोलेंगे कि लेड इज गेटिंग रिड्यूस्ड, बल्कि हम लोग ये बोलेंगे कि lead oxide is getting reduced. और ऑप्शन सेकंड इसलिए रॉन्ग है क्योंकि इसमें बोला गया है कि carbon dioxide is getting oxidised, जबकि यहाँ पे कार्बन नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं, कार्बन है सिर्फ। तो हम लोग बोलेंगे कि कार्बन इज गेटिंग ऑक्सीडाइज्ड, तो हम लोग का ये ऑप्शन सी एंड डी सही है और ये option A and B wrong है, इसलिए फर्स्ट हम लोग का रॉन्ग है और ये हम लोग का सही आंसर है।